आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे बिना नौकरी के भी आप इस क्रेडिट कार्ड को पा सकते हैं। हेलो एंड welcome, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल your education guide में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बटन को भी ऑन कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आती हूँ नई नई फाइनेंस से जुड़ी अपडेट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्रेडिट कार्ड के बारे में। बहुत सारे लोगों के लिए इमरजेंसी में क्रेडिट कार्ड ही एक संकट मोचन साबित होता है। अगर आपके पास रोजगार है तो क्रेडिट कार्ड लेना काफ़ी आसान होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि क्रेडिट कार्ड जारी करने से पहले बैंक और कंपनी आपकी इनकम की समीक्षा करती है। इसके लिए आपको सैलरी के पेपर्स या फिर इनकम टैक्स रिटर्न के डॉक्यूमेंट देने होते हैं। लेकिन अगर आपके पास नौकरी नहीं है, क्या तब भी आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आपको क्रेडिट कार्ड मिल सकता है? तो ऐसा होना बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन ऐसा करने की प्रक्रिया जो होती है थोड़ी मुश्किल ज़रूर होती है। चलिए जान लेते हैं कि उसका प्रोसीजर क्या है। पहला है स्टैंडर्ड क्रेडिट कार्ड। अगर आपके पास नौकरी नहीं है लेकिन बैंक खाते में नियमित मनी फ्लो होता रहता है, यानी कि अलग अलग सोर्सेज से पैसे का आवागमन होता रहता है, तो कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट देकर क्रेडिट कार्ड हासिल किया जा सकता है। ये पैसा प्रोफेशनल फीस या म्यूचुअल फंड से भी आ सकता है। बैंक आवेदक की कर्ज लौटाने की क्षमता का विश्लेषण करने के बाद क्रेडिट कार्ड इशू कर देता है। जिनके पास नौकरी नहीं है वो ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर सकते। उन्हें स्टैंडर्ड क्रेडिट कार्ड के लिए ज़रूरी पेपर्स के साथ बैंक जाना पड़ता है। ऐसे में नियमित रूप से ITR भरने के डॉक्यूमेंट्स भी देने होते हैं। दूसरा है सिक्योर्ड क्रेडिट कार्ड। अगर आपके पास नौकरी नहीं है तो क्रेडिट कार्ड लेने का एक और ऑप्शन है फिक्स्ड डिपॉजिट के आधार पर क्रेडिट कार्ड हासिल करना। इन क्रेडिट कार्ड की लिमिट FD के 80 से 90% तक की क्रेडिट लिमिट दी जाती है, जबकि रकम निकासी 100% हो सकती है। कोटक महिंद्रा बैंक में 25,000 का फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट खुलवाकर आप एक्वा गोल्ड क्रेडिट कार्ड हासिल कर सकते हैं। तीसरा है एड ऑन क्रेडिट कार्ड। अगर आपके पास ना तो नौकरी है और ना कभी आपने फिक्स्ड डिपॉजिट किया है तो आप का एड ऑन क्रेडिट कार्ड या सप्लीमेंट्री क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपके परिवार में किसी के पास प्राइमरी या फिर स्टैंडर्ड क्रेडिट कार्ड होना ज़रूरी है। ये आमतौर पर स्टूडेंट या फिर महिलाओं के लिए उपयोगी होता है। एड ऑन क्रेडिट कार्ड ऐसा एडिशनल कार्ड होता है जो कि प्राइमरी कार्ड के साथ इशू किया जाता है। कार्ड होल्डर के पति या पत्नी, माता पिता या बच्चों को दिया जाता है। इसके लिए दोनों कार्ड पर क्रेडिट लिमिट का बंटवारा हो जाता है और ट्रांजैक्शन का एक ही स्टेटमेंट होता है। क्रेडिट कार्ड से आपको आसानी से पैसा मिल जाता है, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा कि अगर आपने लापरवाही दिखाई तो आप कर्ज में भी फंस सकते हैं। क्रेडिट कार्ड आपके लिए तभी मददगार होता है जब आप सतर्क रहें और नियमित रहें।
खर्च के अलावा आपको और भी कई बातें जाननी चाहिए। इसमें आपको समय पर बिल भरना होता है। केवल न्यूनतम बिल ही नहीं बल्कि पूरा बिल भरने की आपको आदत डालनी पड़ती है, जिससे आपका क्रेडिट स्कोर भी अच्छा बना रहता है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो क्रेडिट कार्ड के ऊपर। I hope कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। मैं आपसे मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much.